दोस्तो पैलोरास जैक नाम का एक डॉल्फिन था जिससे कानोनी रूप से प्रोटेक्शन दिया गया था लेकिन क्यों पैलोरास जैक नाम का इस डॉल्फिन ने 1828 से 1912 के बीच दरजनों जहाजों को डूबने से बचाया था उस टाइम ये होता था कि न्यूजिलेंड के कुक स्ट्रेट इलाके में समुद्र पे काफी उथल पुथल मची रहती थी जिससे जहाजों की डूबने की खत्रा बढ़ जाता था लेकिन पैलोरास जैक नाम का ये डॉल्फिन वहाँ गुजरने वाले सबी जहाजों को एक सुर पीछे चलने लगते थे इस तरह इस डॉल्फिन ने कहीं सारे बड़े बड़े जहाजों को डूबने से बचाया था पैलोरास जैक को आखरी बार 1912 में देखा गया था दोस्तों इस डॉल्फिन के लिए एक लाइक तो बनता है